Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ दो अंडे और दो टमाटर से बनने वाली नाश्ते की रेसिपी। तो जिसके लिए हमें टमाटर लेने होंगे एकदम लाल लाल और बिल्कुल टाइट वाले, लूज़ वाले टमाटरों का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स, आओ देखते हैं कि आज की रेसिपी ये क्या है और ये कैसे बनेगी। तो सबसे पहले ये जो हमारे पास टमाटर हैं, इनको हम इस तरह से गोल गोल सर्कल में कट कर लेंगे। तो दोनों टमाटरों को हमें इसी तरह से कट करना है। फ्रेंड्स, यकीन मानिए, अगर आपने एक बार ये नाश्ता बना लिया तो आपके बच्चे आपसे बार-बार इसकी डिमांड करेंगे। तो हमने इन दोनों टमाटरों को इस तरह से कट कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिएगा, और जो आज पहली बार आए हैं तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये हमने दोनों टमाटरों के सर्कल कट कर लिए हैं। अब हमें चाकू से या स्पून से जिस तरह से भी आपको ठीक लगे इसके अंदर के बीज को निकाल देना है। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से हमें ये सर्कल निकाल कर तैयार करने हैं। तो मैं आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ कि हम चम्मच से भी किस तरह से इसके बीज को निकाल सकते हैं। हमने जो तीनों तरफ से टमाटर अंदर से चिपके होते हैं बीज, उसे कट कर देना है, तो जिससे ये बड़े आराम से बीज निकल के साइड में हो जाएंगे। तो हमारे पास ये सारे सर्कल बनके तैयार हो गए हैं। और अब ये जो हमारे पास बीज हैं, इनको हम छोटा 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 कुछ इस तरह से बिल्कुल बारीक काट लेंगे कि इसमें कोई भी बड़ा पीस ना हो। और काटने के बाद इसे एक बाउल के अंदर डाल लेंगे। तो ये मैंने सबको बाउल में डाल दिया है। अब इसमें फ्लेवर के लिए हम डालेंगे एक हरी मिर्ची, जिसे भी हमने बीच में से कट करके बारीक बारीक कट करना है। तो ये हमने इसमें एक मिर्ची डाल दी है। और अब डाल देंगे थोड़ा सा hera dhaniya, जिसको हमने छोटा छोटा चॉप किया हुआ है। और अब ये जो हमारे पास दो अंडे हैं, दोनों अंडों को फोड़कर इस टमाटर के मिक्सचर में डाल देंगे। और अब हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो फ्रेश क्रश करके डाल सकते हैं। मेरे पास पिसी हुई काली मिर्च है तो मैंने वही डाल दी है। और टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे नमक। और अब इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि अंडा, टमाटर, मिर्ची और मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच नॉर्मल आटा, जिसकी हम रोटियां बनाते हैं। और अब इन सब चीज़ों को डालकर बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से घुल गई हैं आपस में और हमारा मिक्सचर बनके एकदम तैयार हो गया है। अब हम गैस पे रखेंगे एक पैन।
और पैन को थोड़ा गर्म होने देंगे। पैन हो गया गर्म तो इस पर हम डाल देंगे बटर। आप चाहें तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और बटर डाल के इसे पैन पे चारों तरफ से अच्छे से लगा देंगे। और अब जो हमने टमाटर के सर्कल कट किए हैं उन सारे सर्कल को इस तरह से इस पैन में लगा देंगे। ये जो रेसिपी है इसे बनाने में हमें सिर्फ 10 मिनट लगेंगे और ये बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। और ये जो हमारे पास अब अंडे का और टमाटर का मिक्सचर है उससे एक एक चम्मच से लेकर सारे सर्कल को हम भर देंगे। तो ये सारे सर्कल हमने इस तरह से भर दिए हैं। ध्यान रहे कि बाहर ना जाए, सर्कल के अंदर ही हमें सारे मिक्सचर को भरना है। और अब इसे हम थोड़ी देर के लिए मीडियम लो फ्लेम पर ढक कर रख देंगे, कम से कम चार मिनट के लिए। अब चार मिनट हो चुके हैं और हम अब इसे खोल के देखते हैं तो ये बहुत अच्छे से पक चुके हैं। अब इन टमाटरों की हम पलट देंगे। तो फ्रेंड्स, ये मैंने सारे टमाटर को फोक की सहायता से पलट दिया है। और अब इसके ऊपर डालेंगे हम और कुछ चीज़ें, तो इसलिए वीडियो में लास्ट तक ज़रूर जुड़े रहिएगा, क्योंकि जब तक वीडियो पूरी नहीं देखोगे समझ में नहीं आएगा कि ये टेम्पटिंग सा नाश्ता कैसे बनाया। और फ्रेंड्स, ये हमने सबको पलट दिया है। अब इसके ऊपर डालेंगे हम मोज़रेला चीज़। तो है ना एक अमेजिंग और टेस्टी सा जो बच्चों को अपनी तरफ खींचने वाला नाश्ता। अब इसके ऊपर हम डालेंगे hera dhaniya. तो थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से हम इसमें hera dhaniya डाल देंगे, जिससे दिखने में तो अच्छा लगेगा, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेगा। और ऊपर से डाल देंगे थोड़े से रेड चिल्ली फ्लेक्स। और अब हम लेंगे बटर। बटर के छोटे छोटे पीस करके पैन में चारों तरफ से हम इस तरह से डाल देंगे, जिससे कि पैन में नीचे से टमाटर चिपके नहीं और अच्छे से टमाटर क्रिस्पी हो जाए। और अब इसे ढक कर चार पाँच मिनट के लिए फिर से पका देंगे, जब तक कि चीज़ जो है अच्छे से पिघल ना जाए। तो फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं, गैस को स्लो ही रखा हुआ है, इस बात का ध्यान रखें। और अब इसे हम खोल के देखते हैं। देखो कितने अच्छे से चीज़ पिघल चुकी है और हमारा हेल्दी टमाटर और अंडे का नाश्ता बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज का आपको ये दो टमाटर और दो अंडे से बनने वाला नाश्ता कैसे लगा मुझे ज़रूर बताना, और आप कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताना। तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है, आई होप आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो। तो मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी अगली वीडियो में। Bye bye, see you, take care, enjoy two egg and two tomato recipe. Thanks for watching.